नमस्ते दोस्तों माय एलेक्ट्रिकल नॉलिज में आपका स्वागत है आज मैं बताऊंगा कि डिडिफ्यूस क्या होता है डिडिफ्यूस को फुल फाम होता है डिरेक्ट डिफ्यूस फ्यूस यह फ्यूस ट्रांसवारमर को फ्रोटक्ल क्रता है ठीक है जिसे देख है एक सभी त्रहलो एक है एक संध्यूस के बीच पलूखной स्वाइट्र इस्वाज के डिडिफ्यूस क की डिडिफ्यूस का जो यह तार होता है यह खंक तन्न боль होता है इस सकर्ट दीलेटि यह फॉजाए लिए होड़ी होता है SUS फीर इस clyd लोड़ भी Ugh फुल्टी अगर आ जाये तो टांसफराब प्रोटेक्ट हो जांग इसलिए डिटी फ्यूजिय controll法 इसलिए डिटी officials Señor sleeping दिर्क 1921 हो ज電व भी करता है ठीर defenders सकर हो wealth इंपर में हीजा वार्णी टार होता है बहुत पतला होताल घीण है यह कि अपर पावर में क्यों फ्लो जाती है यह पर कोई लूड नहीं होता है इसलिए आप देखिए यह रेटिंग सिहांब से इसको लगाते हैं ठी तो जैसे 100 kg एक तो 26 लगेगा 4000 kg 24 लगेगा 630 लगेगा नौसर अब्बे का है 20 का लगेगा डीटिफ्यूस आपको डीटिफ्यूस साँज में आगया होगा चली मैं इसको आपको साइड में लेकर चलता हूं और वहां दिखा देता हूं कि डीटिफ्यूस कैसे लगता है क्या होता है मैं दिखा देता हूं आपको फिर बता देता है डीटिफ्यूस बहुत ही पतला कंड़क्टर होता है ठीक है बहुत पतला कंड़क्टर होता है चली साइट में चलते हैं मैं दिखा देता हूं आपको डीटिफ्यूस क्या होता है प्लीज सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और बेल आइकन जरूर दमाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके दोस्तों आज मैं आपको डेडी फ्यूज के बारे मताऊंगा डेडी फ्यूज होता है डेफ्यूज फ्यूज यह इंकमिंग लाइन है और वहां जो आपको दिखा देता हूं यह यह इधर पर उपर वाला जो इंसुलेटर है और नीच वाल इंसुलेटर उसके बीच में यह एक टार होता है पतला सा तो इसको बोलता है उसी को अपन डेडी फ्यूज बोलते हैं जब भी कभी एकसेस वोल्टेज पर एक के बार अगया तो यह इन डेडी फ्यूस करता है और यह बैक अप के लिए जसे केबल न फॉल्ट आ गया तो यह वाली केबल अपन भीश करेंगी तीक है मैं फिर बता द यह दिधी फ्यूज बहुत पतला एक पन्ड़क्टर होता है यह दिधी फ्यूज अगर वीडियो पसंद आए ता लाइक करिए सब्सक्राइब करिए प्लीज सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और बेल आइकन जरूर दमाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके